बादल नहीं है, धूप खिली हुई है, खिल-खिला के हस रहे हैं, क्रिकेटिंग गॉप, तर्शोकों से खचा-खच भरा हुआ यह मैदान, टॉस का है साथ, he goes for tails, and it's tails, बादिंग फर्स, बड़िया एडवांटेज है, अब बड़े स्कोर में तबदील करना चाहेंगे, इस एडवांटेज का, कप्तान अपनी टीम के साथ कहुच चुके हैं मैदान पर, सामने की टीम को हलके में आखना होगी, गलती, दोनों ही टीम ने कुछ प्लान किया है, और बेटर सेफ दैन सौरी, बल्ले बाद जोखिम उठाएगा नहीं, डॉट बॉट इसा लगा जैसे गेंद गाया भी हो गई हो, क्योंकि बल्ले से तो सबका बढ़िया प्रदेशन, फील्डर ये 24 कैरेट खरास होना है एक दम आसान कैच छोड़ दिया भाई, इससे ज़्यादा सिंपल कैचेज, क्विकेट में तो आपको मिलेंगी नहीं और ये गई, चार के पाउग चीते को बीचे छोड़ दें, इतनी तेज भागा ये बल्ले बास साधारन सा कैच, लेकिन कैच तब तक होता नहीं, जब तक पकड़ा जाए नहीं, कैच छूटा है इस मौके को चौके में किया तबदील, और गोगिया समा पहली गेंद पर गवादिया अपना विके, कैच पकड़ने के लिए लगाई है डाईव और पकड़ भी लिया है, बड़ी आंदाज में तौफे में दे गए अपनी विकेट, अगर मैंने ऐसा किया होता, तो मैं अपने आप से पहुत, अपनी विकेट नहीं गवानी है यहाँ इनको तो फिर, जस्ट गो बाग तो दो बेसिक्स बल्लेबाजी की टेक्सबुक नहीं लिख रहे हैं यह जनाब, अविश्कार किया है नया शॉट हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया, बड़िया रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बढ़िया लेंथ पर बढ़िया गेन, सही ठिकाने पर गेन, बल्लेबाज खामोश और यह गई चाद के पाउड और यह गई चाद के पाउड सरपड भाग रही है गेन, चौके की तरफ, कमाल की डाइब, सूपर फिल्ड है इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात अंड़स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही, लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती चाद गाना चाहते हैं, मीडियम पेसर को बुलाया है गेन्दबाजी पर अलका सा घुटने को टेका है और पैडल स्वीप का किया है बढ़िया इस्तमाद फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो बहुती फाइन खेला इस पैडल स्वीप शॉट को मिलेंगे रंस फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रो भी तो फील्डर और गेन्दबाज का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो ये तो थोड़ी सी खराब सी गेन्द नो बॉल का इशारा मिलेगी फ्री हेट जिस अंदाज में गेन्द को उठाया उसी फूर्ती से गेन्द को फैका वाड़ रन आउट फ्रीज पर आए है नो बंड़ बास उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे ऑन सैट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे बढ़िया जज्चमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोरा बल्ले बाज उन्य पिक्चर परफेक्ट शॉप पिक्चर परफेक्ट शॉप फिल्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थोड़ अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंदबाज लेकिन क्या आज विकेट चटका सकते हैं फिल्डर का बढ़िया थ्रो एक दंस्टंस के उपर झेँ प्रौ़ प्रौ़ अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं क्या चौकों की तिकड़ी लगा पाएंगे बल्लेबास अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती पूल अच्छी आशा के साथ गेंद थमाई थी गेंदबास को गेंद प्लान को नहीं किया है फॉलो निराज है ठटांग बहारी किनारा फील्डर मुस्तैद पकड़ लिया है कैच्छ अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर लेक्स्पिनर के हाथ में है गेंद क्या फसा पाएंगे बैक्स्पिन को कि अब कुल साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट नए अखिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तांग है अट्रिक लेने का मौका था मौका चूग गया डाइव की टाइमिंग बिल पुल सटीग स्पॉट ओं रोग लिया है चौकर कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शाट चाका अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वालक प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास अब ये बात तो तह है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शॉट बढ़िया जज़्जमेंट तेज रणिंग पढ़िया रंग बटोरा भल्ले बास उन्ग आज तो बहुत महनत मशक्कत करनी होगी भल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं बोलिंग टीम की एक जोरदार अपील अपील्स दमदार अंपायर को भी लगी असरदार आउट करार दिया अंत में ओवर स्ट्रेपिंग यानि की नया खिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफ़्टी ताम बल्ले बाजी की टेक्स्ट्बुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब अविश्कार किया है नया शॉट हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बड़िया रानिंग बिट्वीन दविकेट्स इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुआ लंच का समय और समय कप्तान ने गेंद दी है ओफस्पिनर को विकेट की है मंशा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंदबास फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास रिजबार बड़ी शॉट का प्रियास रिजबार बड़ी शॉट का प्रियास क्या चौको की तिकड़ी लगा पाएंगे बल्ले बास बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रंगभटोर आप बल्ले बासों में चेंज ऑफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रंइंग बेट्वीन दविकेट्स अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं इससे बहतर शॉर्ट क्रिकेट में आपको दिखेगा नहीं खूब सूरत स्ट्रेट ड्राइव इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन हमेरे दोस्त चार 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 है ट्रिक और फोर्स स्क्वेल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड विकेट शेतर में मिड विकेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा फील्डर की अच्छी एफ़प और बढ़िया थोगी पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठ्थी और यही काम कर रही है ये टीम मुठ्भेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबाज सटी गेंद डॉट गेंद बनले बाज पूरी तरह से हुआ बेजुबान एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बनले बाजी की टीम पर अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेगिन उससे भी बहतर भागने की गती फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेगिन उससे भी बहतर भागने की गती आउट का इशारा अंपायर की तरफ से और सेलिब्रेशन्स रगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे बियारेस नहीं लेने का किया है फैसला अब कोशिश करनी है इनको थी अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफ़ पी ताख खूपसूरत गेंध हवा में तैरती हुई नजर आईए बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंध बास की फील्डर की अच्छी एफ़ और बड़िया थोबी विक सिंगल पारी की शुरुआत अच्छे अंदाज में फील्डर की अच्छी एफ़ और बड़िया थोबी बड़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौका नहीं एक और बड़िया गेंध एक बार फिर रन नहीं बहार की गेंध अच्छा जज्जमेंट जाने दिया की परतर आउस्पिनर को बलाया है क्या गेंध टरन होगी क्या गेंध स्टांस पे जाके लगेगी शॉट इतना सीधा की तीर शर्मा जाए ऐसा स्ट्रेट ड्राइव बड़िया गेंध कोई रन नहीं इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं सठीक लाइन, सठीक लेंथ, कठिन सवाल बल्ले बास के पास बॉल को अपने तकाने दिया हल्का सक्या पुश टेकनिकली परफेक्ट दो रन से अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया है थोड़ा सपरिशान किया है गेंध बास को भर सक्किया प्रयास की गेंध के नीचे पहुचे पहुचे भी और पकड़ा भी जबरदस्त कैच एक मुस्तैद फील्डर से एक एंड पर सेट बल्ले बास खड़ा है उन्हें जरूरत है अपने नए साथी से पूरी सपोर्ट के दूसरी गेंद, दूसरी सफलता, गेंद बाज is on a roll, मुस्पैदी, चुस्ती, एक एंड पर सेट बल्ले बाज खड़ा है, उन्हें जरूरत है अपने नए साथी से पूरी सपोर्ट, हैट्रिक लेने का मौका था, इत मौका चूक गया, पी ब्रेक का समय होने ही वाला है, धैरिक हो, थोना सा बदलाव करने की है कोशेश, फास बोलर को गुलाया गया है, शॉट बॉल से पुश किया बल्ले बाज को पीछे, उनका जवाब था, ये करारा पुल, फील्डर्स में डाला दबाव, एक को किया, दो में तब दिये, रोकने की कोशेश, कोशेश ना काम्याब, एक और चार्ड, रन आउट, एक और नो बॉल, ये एक्स्ट्राज बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को, एक एंड पर सेट बल्ले बाज खड़ा है, उन्हें जरूरत है अपने नए साथी से पूरी सपोर्ट का, बल्ला जोर से घुमाया, लेकिन संपर्क नहीं, भाग गया बल्ले बाज के साथ, बल्ले बाज को थोड़ा क्रैम किया, एक और डॉट बॉल गेंदबाज के, घुटना मोड के लगाया है ये पैडल स्वीप, घुटने टेक दिये हैं गेंदबाज में, बड़िया फुट वर्क, कलाईयों की कलाकारी, फ्लिक, हलक असा शफल किया और गेंद को लेक्स साइड पे भेज़ा, चीते को बीचे छोड़ दे, इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज, समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ, कदमों का बेहतरीन इस्तमाल और उससे भी बेहतरीन शॉट चौका, इस बार साफधानी का हाथ थामा है बल्ले बाज ने, वेल लेफ्ट बढ़िया गेंद कोई रन नहीं, फील्डर ने जान जोग दिया, इस गेंद को रोखने के लिए, आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं, हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ, जबर्दस शेत्र रक्षन, आज हमने देखा है कि कुछ कमाल के अथलीट्स मैदान पर है, फील्डर का बढ़िया थ्रो, एक दम्स टम्स के ऊपर, हाँ और ना में, टाइम वेस्ट नहीं किया, बढ़िया रनिंग बेट्वीन दविकेट्स, क्या सही समय पे पहुँच गए वो क्रीज में, अब यह क्या मीडियम पेसर, फटा-फट विकेट्स चटका पाएगा, यह होगी देखने लाएग बाद, बढ़िया गेंड लेकिन उससे भी बढ़िया डिफेंस, बेटर सेफ दैन सौरी, बल्ले बाज जोखिम उठाएगा नहीं, डॉट बॉट बाज बल्ले बाज ने आगी की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका, चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी क्या चुस्ती, क्या मुस्तैदी, क्या फुर्कती, जान जोग दिया इस फील्ड रन ने, कमाल अब ये बात तो तहर है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शॉट बढ़िया जज्जमेंट, तेज रनिंग, बढ़िया रंग बटोर आप बल्ले बाजुन फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर, इसे कहते हैं संभल कर खेलना, इन दो रन्स के साथ संभाल रहें अपनी टीम को शॉट इतना सीधा की तीर शर्मा जाए, ऐसा स्ट्रेट ड्राइव और स्ट्रेट को बुलाया है, क्या गेंद टर्न होगी, क्या गेंद स्टांट पे जाके लगेगी करीबी मामला मिला भागये का साथ, सटी गेंद, डॉट गेंद फील्डरों गेंदबास का चाताल मेल बढ़िया थ्रूँ सही एंटिसिपेशन, रिसीव किया गेंद को और पकड़ा बढ़िया कैच इसको साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट बल्लेबाजों को रूपने में नाकाम्याब रहा है, फ़ड़ा सा इंको संभल की खेलना लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद साधारन बल्लेबा रहा है फिल्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदार्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा मिड़ॉन की तरफ बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं अटैक इस दे बेस्ट फॉम अफ डिफेंस और यही कर रही है फिल्डिंग यूनिट पहली गेंद बन गई आखरी गेंद खाते में एक रन भी नहीं गोल्डन डाक चक्मा दिया बल्ले बाज को चमक गया गेंद बाज क्लीम बोल्ड तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से ख़ड़ा सा इंको संभल के खेलना होगा और पोशिश करनी होगी कि अंध तक ये नाबाद रहे महीन सी दी दरार उसमें से बटोर लिये हैं पूरे चार्ट एक जबरदस डिफेंस एक बहुत ही बढ़िया गेंद को स्टंफ ब्रेक के साथ खेल में हुआ है अर्ध विराम लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद बल्ले बाज ने आगी की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका बल्ले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश बढ़िया गेंद और मजबूर किया बल्ले बाज को कि सिरफ रक्षात्मगंदाज में खेल इस बार भी डिफेंस करने का ही फैसला किया सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने एक और एक ग्यारा होते हैं ये फिल्लिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजीशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहे सबका बड़िया प्रदेशन फिल्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं पॉइंट फिल्डर के हाथ में सीधा ड्राइव कोई रन नहीं है इसे कहते हैं बड़िया फिल्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं रोकने की कोशेश, कोशेश ना काम्याब एक और चार्ट अटैक इस बेस्ट फॉर्म फॉर्म और यही कर रही है फिल्डिंग उनिट फिल्डिंग उनिट का बड़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा बड़िया फिल्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौका नहीं लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेन फिल्डर ने जान जोब दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं पॉइंट फिल्डर के हाथ में सीधा ड्राइव कोई रन नहीं आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षात्मक अंदाज में खेला पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फिल्डिंग में है पूरे जाबास महीन सीधी दरार उसमें से बटोर लिये हैं पूरे चाथ सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने एक और एक ग्यारा होते हैं ये फिल्डिंग यूनेट ने बता दिया को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहें समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ अटैक इस बेस्ट फॉर्म अफ दिफेंस और यही कर रही है फिल्डिंग यूनेट सही ठिकाने पर गेन बल्ले बास खामोश महीं सीदी दरार उसमें से बटोली हैं पूरे चाथ हुआ है कि जर अची दर्शक दीरघा में बहुत सारा रोमाज अभिनंदन कर रहे हैं वो इस फिल्डिंग इफर्ट का आप झाल को कि अव्च जटे चूँब मैं आपित बड़े लाज धफ़े कि अव्छूक अवड़ेड़े कि अव्छूक कि अव्छूक कि अव्छूक ऑट ढाग। कि मौन झाल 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 अंपायर को अपना डिसीजन बदलना होगा यह बड़ी अपील लेकिन अमपायर ने कहा लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे थोड़ी सी गुफ्तगू फील्डिंग कप्तान ने कहा कि हम रिव्यू करना चाहते हैं यह डिसीजन अपील को नकार दिया है अमपायर ने नौट आउट करार दिया है कप्तान ने गेंद दी है ओफ्स्पिरर को विकेट की है मन्शा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंद बास सही पड़ा लाइन को सही पड़ा लेंथ को जाने दिया कीपर तक इस गेंद को पड़ने में पूरी तरहां से असमर्थ बल्ले बास बढ़िया गेंद कोई रन नहीं बढ़िया खेलने का अंदाज जाने दिया है गेंद को कीपर के पास बल्ले बास ने आगे की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकण है बल्ले बास ने आगे की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद सबका बढ़िया प्रदेशन फील्डर ये 24 कैरेट खरास होना है पॉइंट फील्डर के हाथ में सीधा ड्राइव कोई रन नहीं बल्ले बास के सर के उपर से गई है गेंद चौका देकर जाएगी बहुत बड़ी गलोती गेंद बास का टाउंड दा ग्राउंड सीधा शॉट लेकिन कहलाएगा स्क्लाग बूम और ये गई चार के पार इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्डिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजिशन को सानी से रन लेने ही नहीं दे रहें विकेट की है फील्डिंग यूनेट का बड़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा लेक्स साइड पर बड़िया स्कुरे ड्राइव लेकिन रन मिलेगा नहीं आज तो बहुत मेहनद मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं एक और बड़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं वील्डर कि अविए वील्डर का ये। बड़िया फील्डिंग बल्लेबास के पास रन लेने का मौका नहीं अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फील्डिंग यॉनिट चेंज ओफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में सटी गेंड डॉट गेंड अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं सबका बढ़िया प्रदाशन फील्डर यह 24 कैरेट खरा सोना है मिड्विगेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा कि यूटिफुली स्ट्रक बल्लेबास के सर के उपर से गई है गेंड चौका देकर जाएगी बहुत बड़ी गल्रति गेंड बासकर एक बार फिर मजबूर किया बल्लेबास को डिफेंस करने के लिए बड़ी आगेंड बाजी प्लाइब प्लेबास को थमाई गई है अब गेंड बल्लेबास ने आगे की तरफ पैर निकाल के गेंड को रोका बल्लेबास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बाल गेंड बास की गेंड बड़िया थी कठिन सवाल था लेकिन बड़िया जवाब जाने दिया गेंड को कीपर के पास एक और खराब गेंड ये गेंड गई बहुत दूर कोसो दूर और देकर गई है बाइड के चार रन विपक्षी टीम को चतुराई भराब मिश्रन गेंड बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी बढ़िया गेंड को दिया है सम्मान बैट पैड साथ में बढ़िया है डिफेंस इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं पॉइंट फील्डर के हाथ में सीधा ड्राइव कोई रन नहीं आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक्मक अंदाज में खेला खेल दोबारा शुड़ होगा टी ब्रेक के लेट स्पिनर को थमाई गई है अब गेंड सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने बेटर सेफ दैन सॉरी बल्ले बास जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉट पिक्चर परफेक्ट शॉट पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास बेडर सेफ दैन सॉरी बढ़िया छोड़ा इस गेंद को सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने जोग्य के साथ ओवर समा कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर बनले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश फीलग कर दोड़ा पामोश जो खामो खामोश एर और जण दिया है एक और चौका स्टाइश फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदाशन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा नेक्स साइड पर बढ़िया स्कुरेड राई लेकिन रन मिलेगा नहीं ना लाइन पर कंट्रोल ना लेंथ पर नियंत्रन ये था आमंत्रन पिटाई गे लिया बोलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है बल्लेबास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबास की आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्लेबास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं रन अप मेही थोड़ी सी गड़बर थी कर गए थोड़ा सा ओवर स्टेप एक्स्ट्रा रन और एक्स्ट्रा गेंद मिलेगी बल्लेबासी टीम को कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शाट चाटा पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठ्धी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास पॉइंट फील्डर के हाथ में पिर्चे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट स्ट्लॉग डाउन दा ग्राउंड इस मौके को चौके में किया तब्दील और गो गिया समाथ कि आपस्पिनर को बुलाएं क्या गेंद टर्न होगी क्या गेंद स्टंफ पे जाके लगेगा आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षात्मक अंदाज में खेला बेटर सेफ दैन सौरी बल्ले बास जोखिम उठाएगा नहीं डॉट बॉब सबका बढ़िया प्रदाशन फील्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है मिद्विगेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फील्डिंग यॉनिट बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकण है फील्डर ने जान जोख दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक्मक अंदाज में खेला सटी गेंद डॉट गेंद एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्डी यूनेट ने बता दिया है और पोजीशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहे इसे कहते हैं बड़िया फील्डेंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं मिड्विगेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा बल्ले बाज ने आगे की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ बढ़िया गेंद कोई रन नहीं इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फील्डिंग यॉनिट पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में हैं कुछ गेंदो को छेड़ने में नहीं छोड़ने में ही होती है भलाई समझते हैं बल्ले बास चेंज ओफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने लेक्स साइड पर भड़िया स्कुएर ड्राइव लेकिन रन मिलेगा नहीं फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं सबका बढ़िया प्रदाशन फील्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदाशन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा चोग ये के साथ ओवर समा लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंट आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं बड़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं बड़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौका नहीं रेस बार बड़े शॉट का प्रेयास ये आउट करार दिया है अंपायर में अंपायरिंग डिसीजन से बल्ले बास बिल्कुल ना खुश पैट्समन मांगने वाला है रिव्यू रेफर करेंगे इस डिसीजन को एज लगा है या नहीं लगा है ये क्या होने वाला है गेंद में हमें दिखिया बहुत बड़िया मूवमेंट और बॉल ट्राकिंग टेकनॉलिजी भी कनफर्म कर देगी ये किस प्रकार से हवा में तैरी गेंद यहां उंगली खड़ी की है औरिजनल डिसीजन आउट था आउट रहेगा अब मूमन में मिडल और में बैटिंग करते हैं लेकिन आज बैटिंग और में किया है बदलाव देखते हैं क्या भाग्ये बदलेगा इनका इस गेंद को ना तो पड़ पाए ना जड़ पाए बढ़िया गेंद चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्लिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजिशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहें शॉट फाइन लेक फील्डर के हाथ में गेंद सबका बढ़िया प्रदेशन फील्डर ये 24 कैरेट खरास होना है लेक स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद पिक्चर परफेक्ट शॉट इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं मिड्विगेट पे खड़े फील्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक्मक अंदाज में खेला तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्लेबाज को बढ़िया फील्डिंग बल्लेबाज के पास रन लेने का मौका नहीं फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा प्रदर्शन नीचे की तरफ रही है गेंच चतुराई वाली बोलिंग गेंदबाज पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी हम आपके साथ जल्दी ही जूआए चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मगंदाज में खेला बल्ले जंका अभी भी है खामोश बल्ले बास के सर के उपर से गई है गेंज चौका देकर जाएगी बहुत बड़ी कल रहती है गेंडबास का आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं जबर्दस शॉट डाउन दा ग्राउंड दे कर जाएगा चौका कर दो कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर रन तो नहीं मिलेगा इस गेंद पर लेकिन गेंद को छोड़ा बहुत अच्छे से लाइन को क्रॉस करना उचित नहीं नो बॉल का इशारा दिया अमपायर ने बल्लेबाज ने आगे की तरफ पैर निकाल के गेंद को रोका सही ठिकाने पर गेंद बल्लेबाज खामोश एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्लिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजीशन को आसानी